गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स आज हम आपको डिस्कवर हंडर्ड सीसी जो फोर गेर में आता है उसके इंजन में मतलब कौन कौन से टाइप के बैरिंग होते हैं और मतलब किस किस नंबर के होते हैं जी हम आपको उसके बारे में जानकरी देंगे जे जो हमारा लेफ्ट क्रेंग की सकवर है जे आउटपुट शाफ्ट में जे जो नीचे का बैरिंग है जे बैरिंग 6203 नंबर का है और जे जो इनपुट शाफ्ट के जो नीचे का बैरिंग है जे निडल रोलर बैरिंग है और इसका नंबर है 1312 ओके और जे जो राइट मतल निडल रोलर बेरिंग है इसका भी नमबर है 1312 और जी जो इनपुट शाफ्ट का जो बेरिंग है जे 6203 मतलब की जो मेन जो इसके गेर में गेर की जो बेरिंग होते हैं दो मतलब जो बेरिंग होते हैं आउटपुट शाफ्ट और इनपुट शाफ्ट 6203 और जी जो निडल हो गई मतलब और इसके बाद जो मतलब इसकी जो क्रेंक शाफ्ट होती है अब हम आपको बात बता देते हैं जे क्रेंक के हमने एरपेर करवाया है जे जो है बैरिंग है इसका जो नंबर है जे 6304 का है जे जो दोने बैरिंग होते हैं जे 630 जे 0 अपना 4 के जे दो दो अपना जाने की भी बैरिंग जो इसमें डगते हैं और मतलब सीम सपलेंडर में भी मतलब जो क्रेंक शाफ्ट होती है उसमें भी जी सी नंबर के बैरिंग डलते हैं 6304 और जे जो कलाच रिलीज जो बैरिंग होता है जी होता है 6 मतलब 1000 6000 नंबर का जी बैरिंग आता है मतलब जी ही में इंजन की बैरिंग होते हैं जो इस इंजन में डलते हैं ठीक है जी कलियर बस इस इन्फरमेशन इस वीडियो में हम आपको जी ही सिर्फ पैरिंग जो नंबर है उसके बारे में ही जानकारी देनी थी और एक मतलब जी जो इसकी जो कीम श और इसके बारे में हम आपको जानकारी देते हैं, और यह जो बड़े वाला जो बैरिंग होता है, इसका नंबर होता है, हम आपको नई दीक से भी करके दखा देते हैं, जो बड़ा बैरिंग है, और जो चोटे वाला बैरिंग होता है, इसका नंबर होता है, शिक्स डबल जिरो वन, और मतलब इसमें नंबर आपको कलियर नहीं आ रहा, लेकिन जाद रखें, चोटे वाला बैरिंग शिक्स डबल जिरो वन, और जो बड़े वाला बैरिंग है, 6003 मतलब इसके bearing होते है जही engine में मतलब bearing डलते हैं total हो गए 9 bearing मतलब जहीं नौ bearing मतलब जानी के engine में डलते हैं और बस इस information में हम आपको इसी चीज़ के बारे में जानकरी देना चाहते थे धन्यवाद